हरी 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 ओम दैटिरानी तुम्हारे इस पुत्र में देवताओं से वियरे उच्छे और उज्वल संस्कार पढ़े ठो रही है कि मैं अशिवाद देता हूँ तो तुम्हारा ये पुत्र भगवाई श्री अभी विष्णु के बड़ना और स्रेश्ट भक्त के रूप में जगत में प्रसिद्ध हो जाए नारा नारा गुरुवर्ट गुरुवर्ट मुझे अपने प्रश्ण के लिए शमा करें की तुम्हारा नारा नायन ऐ होते हैं अर्थाथ मेरे आने और जाने का प्रयोजन में केवल देव-दर्शन ही होता है को मैं स्मय भगवान गोलेनात और स्रीहरी विश्नू के दर्शन के लिए जा रहा हूं। को ऐसे ही दर्शन नहीं देते, शर्वपर्थम वे अपने भक्तों की परिक्सा लेते हैं और परिक्षा पूर्ण होने पर ही वे अपने भग्तों को दर्शन भी देते हैं ओ मरी तो गुरुवर क्या श्रीहरी विष्णु के दर्शन पाने के लिए आपको भी परिक्षा देनी पड़ी थी हाँ वत्स मुझे भी शिक्षा लेनी पड़ी परिक्षा देनी पड़ी और फिर दिक्षा ही लेनी पड़ी शिक्षा परिक्षा और फिर दिक्षा मा प्रदुखाल ऐसा ही होता है मैं भी शिक्षा लेकर शिक्षित हुआ परिक्षा देकर परिक्षित हुआ और अंत में दिक्षा लेकर दिक्षित हुआ अताय, तुम्हें भी दर्शन पाने के लिए परिक्षा तो देने ही होगी ओम हरी, मैं कैसे दूंगा परिक्षा, मैं तो उनके बारे में कुछ भी नहीं जानता आपकी क्रिपा होगी, तो मैं उनके बारे में कुछ जान सकूँगा आप मुझे हरी कथा सुनाएं, गुरुवर हरी कथा? हाँ, हाँ, हमश्य सुनाँगा पर कैसे सुनाँगा? नारायन, नारायन भला श्री हरी कथा कौन सुना सकता है बार? श्री हरी तो अनंत है, उसी प्रकार इनकी कथाएं भी अनंत है श्री हरी कथा का आरम कहां से होता है और उसका अंत कहां पर होता है ये तो कोई नहीं जानता मैं भी नहीं जानता केवल भगवान श्री हरी विश्णु की असीन प्रिपा है हरी कथा का ज्यान करा सिक्ति नाराय नाराय ओम्हारी, ओम्हारी, हारी, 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 ना रायर ना रायर और नमश्शिवायर भोले नाति माता पार्वती मैं बहुत समय से आप दोनों के दर्शन का लाब उठाने के लिए उपस्तित नहीं हो सका मुझे क्षमा करें इसमें क्षमा मागने की क्या आवशक्ता है नारत। कुछ कार्य या कारण ही रहा होगा। कि तु ये बताओ कि इतने समय तक आप थे कहां। माता, भोले नातने इस विशे में आपसे कुछ कहां नहीं। बार-बार पूचने पर भी केवल इतना ही बताया गया। कि किसी ने आपकी ब्रह्मन लीला को रोग कर आपको एक स्थान पर प्रतिवद्ध कर दिया है नारायन नारायन भोली नारायन जब आप इतना सत्य बता ही चुके हैं तो शेश सत्य भी बता ही दे तुम ही बताओ ना नाराद माता मैं तो केवल अपने करतवे का पालन कर रहा था पर कैसा करतवे देवी नाराद ने एक देट्टे पुत्र को परम विश्णु भक्त बना दिया है इसी करतवे का पालन हो रहा था बस केवल इतने से कारेव कारण के लिए इतने समय तक क्यलाश पर नहीं आना हुआ ये तो कारे का शेश भाग था देवी पूर भाग और अधिक मैंको पूर जिसमें समय लगा इंद्र द्वारव पीड़े हिन्न कशप की पत्नी क्याधू की रक्षा कर नारद में उसे अप वे संदेश सुनाएं मानगे संवेदनाव का परिचे दिया ताकि उसके गर्भ भेपल रहे शिशु में सूसंस्कारों की जागरती हो सके नारद के ही सत्प्रेत्नों का परिणाम की प्रलहाद परम विष्णुभग बन गया है अति उत्तम फिर तो नारद साधुवाद की अधिकारी है माता मैं तो बोलेनाद की क्रिपा का अधिकारी बना रहना चाहता हूं हो तो तुम हो ही किन्तों प्रभु दर्दराज इरन्ना को शब प्रमाजी से वर्दान पाकर अब उच्रंखल हो उठेगा ऐसे में उसके पुत्र प्रहलाद का विष्णुभग बने रहना क्या संभव हो सकेगा नारद प्रहलाद तुम्हारा शिश्य है देवी पार्वति के प्रश्ण का उत्तर भी तुम्हें ही देना चाहिए मैं तो प्रहलाद का केवल मार्ग दर्शक हूं परन्तु आप आप तो संपूर्ण जगत के पिता हैं सर्व व्यापक सर्व शक्तिमान मैं भला आ आप ही बताए ना प्रभू देवी हिर्नकश्यप और प्रधाव पिता पुत्र अवश्य है किन्तों उनकी चेतना की दिशा भिन्य है पिता अशुप का प्रतिनिधी है तो पुत्र शुप का दोनों में टक्राव अवश्यम भावी है इससे जगत का लाभी होगा पून परि पुक्षा करनी हो